आज हम बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसालेदार काजू namkpare। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें बाउल में डालना है एक कप के करीब मैदा। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इसके बाद वन टेबल स्पून के करीब अजवाइन को क्रश करके डालेंगे। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें दो बड़ी चम्मच के करीब घी डाल देंगे। आप चाहो तो यहाँ पे घी के जगह पे तेल भी डाल सकते हो। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छी तरीके से मैदा बाइंड हो रहा है, यानी मोयन इसमें बहुत ही अच्छा गया है। अब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर एक स्मूथ सा डो तैयार कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा डो एकदम परफेक्ट तैयार है, यानी स्मूथ डो तैयार है। तो अब हम इसे ढककर कम से कम सात से आठ मिनट के लिए छोड़ देंगे और सात मिनट बाद अब हम प्लेट को हटाएँगे और डो को थोड़ा सा मसल लेंगे और इसके बाद अब हम इसे अच्छी तरीके से स्मूथ कर लेंगे, यानी गोलाकार शेप दे देंगे। और अब हम इसे बेलन की सहायता से न ज़्यादा मोटा और न ज़्यादा पतला रोल कर लेंगे। मैंने इसे अच्छी तरीके से रोल कर लिया है और रोल करने के बाद अब हम कोई भी ढक्कन या फिर रिंग कटर की सहायता से कुछ इस तरीके से यानी काजू के शेप में हम कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमें सभी को कट कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, इसे फ्राई करेंगे। तो अब हम इसे एकदम हल्की गर्म तेल में सभी को डालकर लो टू मीडियम फ्लेम पे उलटते पुलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। लगभग इसे फ्राई होने में पाँच से छः मिनट लग जाते हैं। अब ये अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गया है तो अब हम इसे निकाल कर एक प्लेट में डाल देते हैं। तो अब हम बना रहे हैं मसालेदार काजू। तो अब हम एक बाउल में डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि एक बड़ी चम्मच के करीब chaat masala, one by half table spoon के करीब लाल मिर्च पाउडर और one by half table spoon के करीब काली मिर्च पाउडर। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, यानी इन सभी मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हमने जो काजू फ्राई करके रखा था वो डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो बस अब ये तैयार है। चलो बाय।